दक्षिनी अफ्रीका में बसंत का आगमन सितंबर के शुरुवाती दिनों में होता है जिसके बाद प्रकृती खिल उटती है दिन लंबे होने लगते हैं तापमान बढ़ने लगता है और जानवर तथा पेड़ पौधे प्रजनन करने, जन देने और अपने बच्चों के पालन पोशन में जुड़ जाते हैं स्प्रिंग एक्विनोक्स तक रात और दिन लगभग समान लंबाई के हो जाते हैं ऐसा साल में सिर्फ दो बार होता है जब सूरज का खेंद्र हमारी प्रित्वी के एक्वेटर के ठीप उपर आ जाता है और तब पूरे महाद्वीप में हलचल देखने को मिलती है अपरीका के दक्षिनी सिरे पर दो लाग से ज्यादा केप ग्यानिट पक्षी प्रजनन के लिए आते हैं इन्होंने पिछले आठ महीने साउथ अस्लांटिक ओशेन के किनारे से दूर बिताए हैं अब वो साल के इन्ही दिनों में उसी द्वीप पर आते हैं जहां वो पैदा हुए थे ताकि वो भी अपने बच्चों को जन्म दे सके ठीक इसी समय मौसम भी अच्छा होता है और समुंदर में खाना भी भरपूर मिलता है कुछ नौजवान पहली बार एक चूजे को पालने की कोशिश करेंगे साथे चुन लेने के बाद वो आमतोर पर जीवन भर का साथने भाते हैं एक युवानर अपने पहले ब्रीडिंग सीजन के लिए टापू पर आया है जगह बहुत कम है इसलिए टापू पर घूसले के लिए सही जगह मिलना आसान नहीं होगा नजाने कितने दिनों बाद इसे सूखी जमीन पर पाउँ रखने का मौखा मिला है मचलियों की तलाश में 3000 किलोमीटर का चकर काट कर अब इसका काम है अपने लिए एक साथ ही ढूनना सितंबर का सूरज तेज है गर्मी से बचने का एक ही उपाय है बड़ा सा मोख खोलकर हापना लेकिन इसका ध्यान कहीं और है उपर चकर काट रही मादा उपर ये अपनी चोंच उठा लेता है अपनी चोंच को इस तरह उठा कर ये बता रहा है कि ये मिलन करना चाहता है लेकिन मुखाबला कड़ा है इस ध्वीप पर इसके अलावा करीब पांच हजार गैनिक नर है और सब ही प्रजनन के लिए उच्चुक है उपर मादाएं ध्वीप के चारों ओर चक्कर लगा रही है वो घूसले की सबसे अच्छी जगह और उस पर खड़े नरों की तलाश में है इसकी तलाश भी जारी है सारा खेल सबर कहे कोई तो मिल जाए शायद उम्मीद की कोई गुंजाईश है या शायद नहीं लगे रहो ग्यानिट भाई लगता है आखिर कार इस मादा को हमारे वाले ग्यानिट की अदाएं पसंद आ गई है वो एक प्यार भरी लैंडिंग करती है और आसमान की तरफ चोंच उठाकर हाँ कहती है अपनी चोंच को एक दूसरे से टकराना मेल मिलाब का तरीका है ये एक ऐसे रिष्टे की शुरुवात है जो इन्ही कई सालों तक निभाना है जब भी ये बिछड़ने के बाद दोबारा मिलेंगे हर बार यही रस्म निभाएंगे ये एक दूसरे की सफाई करते हैं इससे ये एक दूसरे को आश्वासन देते हैं कि ये बच्चे की अच्छी देखभाल कर सकते हैं केप ग्यानित्स दुनिया में सिर्फ छे द्वीपों पर मिलन के लिए इकठा होते हैं इसका मतलब है हर जोड़ा एक बड़ी भीड के साथ अपना घर साजा करता है अब ये जोड़े अपनी अपनी एक लोती संतान को पालने के लिए मुखाबला करेंगे जिसमें साथ अट्लैंटिक ओशिन की बेहिसाब मचलियां बच्चों की खुराग बनेंगी ये नमीबिया के पश्चिमी तट पर दोपहर का समय है जहां लाखों केप पर सील्स रेद के तीन किलोमिटर के किनारे पर आराम कर रही है वो यही के निवासी है और साल भर इस समुद्र तट पर अपना खब्जा बनाए रखते है अब सितंबर के मध्य में वसंत के मौसम के बीच ये बड़े पैमाने पर बच्चे पैदा करते है इस मा ने अभी अभी एक नन्हे बच्चे को जन दिया है एक तरफ खतरनाक अट्लांटिक महासागर तो दूसरी तरफ है विशाल नामीब रेगिस्तान बच्चे को कुछ ही हपते में वो सब कुछ सीखना है जिससे वो अपने दम पर जिन्दा रह सके जैसे ठंडे पानी में तैरना मचली पकड़ना और वसंत के खत्म होने से पहले ये सीखना कि यहां के धीर सारे खतरों से कैसे बचना है ये बात कि यहां धीर सारे बच्चों ने जन लिया है बाहर वालों को पता चल चुकी है ब्लाक बाक जैकल्स और ब्राउन हाईनास रेगिस्तान से निकल आए है वो नए सील बच्चे के शोर और गंध से आकरशित हुए है ये एक मरे हुए सील के बच्चे कुचे शरीर के लिए लड़ रही है आखिर तीन सियारों ने लड़ाई छोड़कर एक साथ खाने का मज़ा उठाना ठीक समझा नवजाद सील की मा उन पर लगातार नज़र रख रही है अगर बच्चे को बड़ा होने तक जिन्दा रखना है तो उसे ऐसे कई खतरों से बचाना होगा प्रित्वी की जुकी हुई एक्सस सदन हमिस्फेर को सूरज के नस्दीक ले जाती है और आफ्रिका में वसंत रितू आती है जबकि प्रित्वी का नौदन हमिस्फेर सूरज से थोड़ा दूर हो जाता है जिससे वहां ठंडे दिन शुरू होते हैं यानि पत जड़ उत्तर के ठंडे ताप मान से बचने के लिए हजारों प्रजातियां दक्षण की ओर रुख करती है सितंबर और अक्टूबर में लाखों पक्षी दक्षणी अफ्रीका पहुचते है जहां वो मौसम के बदलने तक रहते है ठंडे ने बिलकुल पसंद नहीं वसंद और फिर गर्मी के खत्म होते ही ये पक्षी वापस चले जाएंगे ये साल भर मौसमों का पीछा करते हुए दुनिया घूमते हैं और अलग-अलग महदवीपों में गुजर बसर करते हैं खाने की तलाश में ये एक साल में 15,000 किलोमेटर तक की यातरा कर सकते हैं लेकिन फिल्हाल वो दक्षणी अफरीका के उपजाओ लेक्स और वेट लैंड्स की तरफ खिंचे चले आएं हैं साउथ आफरीका का लेंगबून लगून प्रवासी पक्षियों के ले मानो एक चुम्बक है अफरीका के पश्चिमी तट से तकराता हुआ समुद्र का पानी हर रोज खारे पानी के वेट लैंड्स में पोशन भरता रहता है जिसके वज़ा से यहां शिकार की भरमार हो जाती है जैसे केकडे, घूंगे और छोटी मचलिया वसंद के गर्म तापपान के साथ इनकी आबादी तेजी से बढ़ती है कुद्रत ने उथले पानी में पक्षियों के लिए धेर सारे खाने का इंतजाम किया है स्थानिय पशुपक्षि भी उन लाखों जीवों का भोजन करने के लिए शामिल हो जाते हैं जो अब लगून में अंडे दे रही है उनकी चोँच की भिनिता के बज़े से पक्षियों की कई प्रजातियां एक साथ भोजन कर सकती है फ्लमिंगो, करल्यू, आइबिस, सैंडपाइपर, एवुसित, नौट और कई तरह की बतके ये सभी शिकारी पक्षि अलग-अलग प्रजातियों को खाते हैं फ्लमिंगोज कम गैराई से छोटे श्रिम्स और एल्गी चानते हैं जबकि सैंडपाइपर्ज अपनी लंबी चोट से मिट्टी में से केखडे और घोंगे निकाल लेते हैं ये सब ही उत्तर की ओर अपनी वापसी से पहली जी भर के खाएंगे पूरे दक्षणी आफ्रिका में बसंत आचुका है और अक्टूबर के मध्य तक सब कुछ खिल साजाता है साउथ आफ्रिका और नमीबिया की सीमा पस्थित नमाक्वा लैंड की रूखी जमीन चंगली फूलों के कालीन में बदल जाती है साल में एक बार रेन देजीज, हॉस ब्लॉम्स, मखीट्स और इलन स्पीज के साथ साथ फूलों की दरजन उप्रजातियां इन मैदानों में रंग बिखेर देती हैं ये पौधे कब खिलेंगे ये दिन की लंबाई तै करती है वसंद में जितनी ज्यादा धूप मिलेगी फूल उतने लंबे समय तक खिले रह सकते हैं लेकिन ये चका चौन्द सिर्फ खूपसूर्ती के लिए नहीं है सभी जिन्दा चीजों की तरहां पौधों को भी अपना वंच आगे बढ़ाना पड़ता है हर पौधे में नर और मादा हिस्से होते हैं नए पौधे पैदा करने के लिए दो फूलों के नर और मादा भाग एक साथ मिलते हैं इसे पौलिनेशन कहा जाता है लेकिन ये कोई आसान ट्रक्रिया नहीं है मादा हिस्सा यानि स्टिग्मा फूल से अलग नहीं होता इसलिए पौलिन यानि नर हिस्से को ही उस तक जाना पड़ता है नर पौलिन और मादा स्टिग्मा को मिलाने के लिए पौधों ने एक चाला की विक्सित की है हर प्रजाती का अपना अलग रूप है और अपनी अलग खुश्बू भी फिंगर प्रिंट्स की तरह कोई भी दो फूल एक जैसे नहीं होते पौलिन को दूसरे फूल के स्टिग्मा तक पहुँचाने के लिए पौधों को एक कुरियर सर्विस की ज़रूरत पड़ती है फूलों के रंग और उनकी खुश्बू से पक्षी और उनने वाले कीड़े उनकी तरफ आकरशित हो जाते हैं खाने के लालच में जब वो फूल पर बैठते हैं तो पौलन उनके शरीर पर चिपक जाता है जिसे वो अंजाने में अगले फूल तक ले जाते हैं और पौली नेशन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है दक्षणी अफ्रीका में वसंत ने जीवन बिखेर दिया है सबसे उचे पहाडों से लेकर सबसे गहरे महा सागमों तक बसंत में लंबे होते दिन लहरों के उपर और नीचे रहने वाले जीवों को रोशनी देते हैं किनारे से दूर तेज धूप में पाइटो प्लांक्टन को खिलने का भरपूर मौका मिलता है ये माइक्रोस्कोपिक पौधे सूरी की किर्णों को खुराक में बदलने के लिए क्लोरोफिल का इस्तिमाल करते हैं ये महासागर के सभी जीवों के लिए पोशन का इंतिजाम करते हैं इसी की बजह से समंदर में छोटे क्रिटर से लेकर विशाल मचलियां सब का पेट भरता है ये नाइजना लगून में नवंबर का महीना है और जब तेज धूप समुद्र के तापमान को बढ़ाती है तब वसंत की सबसे चमतकारी घटनाओं में से एक घटती है इन गहराईयों में छिपा दुनिया का सबसे एंडेंजर्ड सीहोर्स ना इसना सीहोर्स जन देने वाला है इस प्रजाती में ये जिम्मेदारी पूरुषने भाते हैं ये पिता गर्ब से है और डिलिवरी का समय नजदीक है तीन हफ़ते पहले मादा ने अपने अंडे इसकी थैली में दिये थे इस उमीद में कि वो इनका वंश आगे बढ़ाएंगे इसने तब से उन्ही समभाल कर रखा है अब जन देने का समय है ये कुछ देर से लेबर में था और अब वो चमतकार होने को है पहले बच्चे के बाद जल्द ही उसके तीस से ज्यादा भाई बहन और निकलाए ये सबी इस प्रजाती को फिर से आबाद करने में एहम भूमिका निभाएंगे लगबग एक सेंटिमिटर के ये छोटे बच्चे अपने नए घर से चिपके रहने के लिए अपनी पूच का इस्तिमाल करते हैं उनके पिता का काम हो गया है नवजात सी होर्स बच्चों को अब अपना रखरखाव खुद करना होगा ये एक नाजुक दौर है लेकिन जिन्दा बचने वाला हर बच्चा इस प्रजाती के भविश्य के लिए उम्मीद की किरन साबित होगा नवेंबर के मद्ध में ग्यानेट कॉलोनी में जो पक्षी जल्दी आ गए थे उनके पास पहले से ही पालने के लिए चूजे है कुछ दूसरे माता पिता अपने अंडों में से बच्चे निकलने का इंतिजार कर रही है एक सेंटिमेटर जितनी जमीन भी नहीं बची है जोड़े दिन भर अपने घूसले की रखवाली करते है और रात में भी पालने पालने की रखवाली करते है मादा अपने पंखों से धूल और कर्मी को जाड़ती है मा और उसका साथ ही छे हफ्तों से अपने कीमती अंडे को कोमलता से पाल रही है आज सुभा कुछ ठंड है इसलिए मा अपने अंडे को सेने के लिए अपने पैरों की गर्मी देती है इनकी मेहनत रंग लाने वाली है चूज़ा बिलकुल लाचार है शरीर ढाकने को पंक नहीं और आखें भी नहीं खुली जैसे ही तापमान बढ़ना शुरू होता है मा बच्चे को वसंद के सूरत से बचाती है जबके पिता निग्रानी करता है दो महीनों तक ये हमेशा साथ ही रहे है ये हैं दो लेकिन इन्होंने अपना काम एक होकर किया है पहले 72 घंटों के लिए इनका एक मात्र काम है अपने बच्चे की रक्षा करना और ठंडी रातों के दौरान उसे गर्म रखना तब तक मा इसे बिलकुल खाना नहीं खिलाएगी तीन दिन बाद चूजे को जबरदस्ट भूक लगने लगती है अपने जीवन के पहले महीनी के दौरान बच्ची सिर्फ एंचोवीज खाएगी ये मचलिया किनारे से दूर ही मिलती है इस वक्त ड्यूटी पिता की है जबकि माधा शिकार करने के लिए निकल रही है वो कॉलोनी के किनारे तक जाती है ताकि अपने पंखों को पूरी तरह पहला सके इसके हाथ में ज्यादा समय नहीं है इसे जल्द ही अपनी बच्ची के लिए खाना लाना होगा वरना वो भूख से मर जाएगी दूसरे माधा पिता कॉलोनी के किनारे इकठा होते है और सभी के चूजे भूखे है आने वाले कुछ हफ्तों तक माता पिता अपनी नन्ही बच्ची की भूख मिटाने के लिए दिन में कई बार शिकार करेंगे समुद्र में मा मचली ढून रही है किनारे से कुछ दूर धेर सारी मचलियां दिखाई दी है यहां मचली पकड़ने वालों का ताता लगा है ग्यानित पक्षी उपर से गूता लगाते हैं और सैखनो शाक्स नीचे से हमला करती है अन्चोवीज के पास बचने का कोई मौका नहीं है हर पक्षी जितना हो सके उतना शिकार हड़प लेता है कुछ ही मिंटों में ज्यादतर मचलियां पकड़ी जा चुकी है बचे हुए शिकार को खत्म करने का जिम्मा ट्यूना मचली का है लेकिन इस आपा धापी में दुरघटनाई भी हुई है इस ग्यानिट का चुजा भूका रहेगा लेकिन इस नई मा के लिए ये मुहीम सफल रही है भूकी बच्ची अपनी मा की चौच को थपथपा कर उसे मचली देने को कहती है वो अपने चूजे को खिलाने के लिए अपने पेट में से खाना बाहर निकालती है जितना खाना ये अपने साथ लाई है उसे खिलाने के लिए इसे दो तीन बार अपने पेट में से निकालना होगा अगर बच्ची को जिन्दा रहना है तो माता पिता को अगले तीन महीनों तक रोजाना उसे खाना खिलाते रहना होगा पहली बार बने माता पिता के लिए ये एक मुश्किल काम है और इस द्वीब पर कई जोड़े इसमें असफल रहेंगे नवंबर के यांत तक केव पर सील्स के बच्चे बड़े होने लगे हैं ये बच्चा अब आठ हफ्टों से अपनी मा का पौश्टिक दूद पी रहा है पहले महीने वो समुद्र के किनारे पर ही रहा लेकिन सील्स जमीन पर जीने के लिए पैदा नहीं होते अपना सुबह का दूद पीने के बाद वो पानी के एक छोटे से पूल में जाता है ये तैर ना सीख रहा है इसे जल्द ही ऐसास हो जाता है कि ये कितना मज़ेदार काम है समुद्र की खत्रों से दूर ये बच्चा दूसरों के साथ मज़े से खेलता है इसे एक न एक दिन खुले समुद्र में जाना होगा और उसकी तैयारी करने के लिए इसके पास वसंत रितु का सिर्फ एक महीना बचा है उसके बाद इसे अपनी माता पिता के साथ समुद्र में जाना होगा वसंत लापरवाही का मौसम है और पूरे अफ्रीका में युवा जानवर अपने इलागों को समझने में लगे है ये सीखने और खोजने का मौका है जानजिबाद द्वीप पर जो जानी फॉरेस्ट में कुछ घंटे पहले सुभा हुई थी कॉलिबस मांकी के ये बच्चे आठ हफते के हैं ये दिसंबर की शुरुआत है और वो अपने पेड की खोजबीन में व्यस्त है पेड की सबसी उची शाखाओं से उनके जुन्ड के बड़े सदस्य जूल रही है शाखाओं को स्प्रिंग की तरह इस्तिमाल किया जा रहा है फिल्हाल ये दोनों भाई नीचे रहते हैं ताकि अगर धीली पकट छोट भी जाए तो ज्यादा चोटना लगे साथ ही मा की पूँच आसपास ही रहती है ताकि वो तुरंद लपक कर उपर चड़ जाएं बच्चे खेल कूद में लगे हैं इन्हें तो पता भी नहीं कि एक खत्रा इनके खरीब आ रहा है इन पेडू पर एक ग्रीन मामबा नजराना लगबग नामुम्किन है इसके काटने से मौद भी हो सकती है मानिस सही वक्त पर उसे देख लिया ये अपने बागे के जुन्ड को मामबा के बारे में बताने के लिए एक खास आवाज निकालती है दूसरी बंदर प्रजातियों की तुलना में कॉलबस मंकी की आँखें एक दूसरे से ज्यादा दूर होती है इस से इन्हें चीजों की नजदीकी और दूरी का बहतर अंदाजा मिलता है और साप आसानी से नजर आ जाते है ये मा के जिम्मेदारी है कि वो उसे बताए कि खत्रे कहा है और उनसे कैसे निप्ता जाए इसे अपने आसपास के धेर सारे जीव जन्तूँ को पहचानना होगा हालां कि उन में से कुछ खतरनाक है लेकिन ज्यादे तरजीव इसे नुकसान नहीं पहुचाएंगे इधर उधर गहूमते गहूमते ये दोस्त और दुश्मिन के बीच का फर्क समझने लगा है और ये तो इसके सीखने के सिर्फ शुरुआत है अभी तो बहुत कुछ देखना सुनना बाकी है लेकिन कुछ बच्चों को अभी से अपनी जिम्मेदारी उठानी होगी जल्द ही इनहें अपने घूसले से निकल कर दुनिया से अकेले निपटना होगा दिसंबर के अंत में समर सॉल्स्तिस के आते आते जाततर बच्चों को अपने लिए खाना ढूनना होगा खत्रों से बचना होगा और अपने माहौल में महारत हासिल करनी होगी अपने पैरों पर खड़े होने के लिए हर प्रजाती के पास अपना अनोखा तरीका है अब दिसंबर है वसन तब गर्मियों में बदल रहा है तापमान बढ़ना शुरू हो गया है यह साउथ आफ्रिका के सैंफिल्ड रेगिस्तान में दोपहर का समय है और तापमान तीज दिगरी से ज्यादा है मूल स्नेक के लिए अपने बच्चों को दुनिया में लाने का यह बिल्कुल सही समय है इस मादा ने अभी अभी बच्चों को जन दिया है यह प्रजाती अंडे नहीं देती, सीधे बच्चे पैदा होते है मूल स्नेक्स थंडे खून वाले जीव है जब तक यह अपने शरीर को धूप में गर्म नहीं कर लेते, तब तक हिल भी नहीं सकते जब तक सूरज इनके शरीर को थोड़ी गर्मी नहीं दे देता है, तब तक यह यूँ ही आपस में उल्जे रहेंगे ठंडे और छोटे दिनों के मुकाबले, गर्म और लंबे दिनों में के बचने के आसार स्यादा है दूसरे पशुपक्षियों से उलट मूल स्नेक्स के बच्चे पैदा होते ही आत्म निर्भर होते हैं जिस्षण से वो दुनिया में आते हैं, वो अफ्रीकी रेकिस्तान में फलने भूलने के लिए सभी ज़रूरी चीजों से लैस होते हैं गर्माहट मिलने के बाद वो अलग-अलग दिशाओं में निकल पड़ते हैं ये शायद एक दूसरे से दोबारा कभी न मिलें इतनी मेहनत के बाद मा भी शिकार करने के लिए अकीली निकल पड़ती है बसंत का मौसम खत्म होने को है लेकिन गर्मियों के आने से पहली कुछ बड़ा होने वाला है एक तूफान उठ रहा है ये कोई मामूली तूफान नहीं है नमीबिया के पश्चमी किनारे पर ये तूफान हथोड़े की तरह वार कर रहा है सील्स का ठिकाना अब सुरक्षित नहीं है समुद्र की चपेट में आने वाले केव परसीन्स की ये बच्चे इन खतरनाक हालात के लिए बिलकुल भी तयार नहीं थे जो अभी तैरना सीखी रहे थे उनकी लिए ये तूफान तबाही बन कर आया है तेज लहरों से बचने की कोशिश में वो छोटी-छोटी चटानों पर जमा हो जाते हैं लेकिन लहरें बार-बार उन्हें वापस पाने में बहा ले जाती हैं हर बच्चा इस कोशिश में है कि उसे इन खतरनाक चटानों पर एक छोटी सी जगह मिल जाए कुछ देर बाद लहरें शान्त हो जाती हैं और ठके हारे डरे हुए बच्चे एक दूसरे से चिपक जाते हैं जबकि कुछ बच्चे मौत के घाट उतर जाते हैं लेकिन कुछ भी बेकार नहीं जाता लकडबग्हे और सियार इस आसान भोजन का पूरा फायदा उठाते हैं जो बच गए वो बड़े होने के अपने सफर में एक पायदान उपर उठ चुके हैं गर्मिया लगभग शुरू हो चुकी है पूरे महाद्वीप में बच्चे आत्म निर्भर बन्नी की तयारी कर रही है नन्धी ग्यानिट पूरी तरह से बड़ी हो चुकी है वो स्वस्त है और अपने दम पर जिन्दा रहने के काबिल है बस एक चीज सीखना बागी है उड़ना इसके पंकों को वाटर प्रूफ करने के लिए मा अपनी चोच से उन्हें रोएदार बनाती है इस बार की बसंत रितु मुश्किल थी लेकिन इन्होंने अपना पहला जूजा पाला जल्द ही टापो छोड़कर वो समंदर में खाने के लिए जाएंगे एक साल बाद वो एक और जूजा पैदा करने के लिए दो बारा मिलेंगे बच्ची उड़ने के लिए तैयार है अगर वो उड़ नहीं पाई तो वो इस द्रीप पर फंसी रहेगी और भुक्मरी का शिकार होगी वो दूसरे ग्यानिट्स की नकल करके शुरुआत करती है वो उड़ने से ज्यादा पंक फरफडा रही है लगी रहो ननी गैनिट्स काम्याबी जरूर हाथ लगेगी कुछ खदम आगे बढ़ाते हुए वो आस्मान की ओर निकल पड़ी वो तयार है माबाप का काम यहीं पूरा हुआ अफरीका में बसंत के सिर्फ एक मौसम में इन्होंने अपनी पहली बच्ची पैदा करके उसे आत्म निर्भर बनाया और आपस में एक ऐसा रिष्टा कायम किया जो इन्हें आने वाले वर्षों में और बच्चे पैदा करने में मदद करेगा इस युवा सील को भी वैसी ही चुनौती का सामना करना है जमीन पर तीन महीने बिताने के बाद अब समय आ गया है कि वो अपने माता पिता के साथ खुले समुद्र में खाना खाने के लिए निकले तूफान ने कॉलोनी को हिला कर रख दिया है लेकिन आज शानती है और वो आसपास गूमना जाहता है वो अपनी मा के साथ पानी में उत्रा है वो इसे उन रास्तों से ले जाती है जहां इसे शिकार करना होगा अपने लिए साथ ही ढूनना होगा और अपना जीवन जीना होगा इसका शरीर इस समुद्र में जिन्दा रहने के लिए पूरी तरह विक्सित हो चुका है अगले साल तक ये युवा सील पानी में ज्यादे से ज्यादा समय बिताएगा और अंत में कॉलोनी के दूसरे सदस्यों के साथ लगातार कई दिनों के लिए शिकार पर निकलेगा लेकिन आज सिर्फ खेलने का दिन है वो और दूसरे बच्चे अपने नई माहौल में खूब मजे कर रही है वसंद के जाते जाते अपरीका के नए सदस्यों ने आजादी का स्वाद चक लिया है इन बच्चों के लिए ये मौसम मानुईत पार्चाला थी जिसमें इन्होंने ए खत्रे से निपटना और जिन्दा रहना सीखा और जो बच्चे इस पार्चाला से पासों कर निकले हैं उनके लिए वक्त है दुनिया देखने का जल्द ही गर्मीस महभीब को जुलसा देगी जीलों और नदियों को सुखा कर शिकार और शिकारियों को खरीब लाएगी नए अनुभव होंगे नए चुनोतियां होंगी आफ्रिकास वाइल्डियर के अगले अपिसोद्स में झाल झाल